Hello and welcome to learning chemistry with skverma. RPSC 1st grade chemistry के लिए benzene diazonium salt से रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट और प्री-, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो हम आज इस वीडियो में लेने वाले हैं। आ, यदि benzene diazonium salt को आप डिटेल में सीखना चाहते हैं तो इसी playlist में चार इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, पार्ट वन से लेके पार्ट फोर तक आप उनको देख सकते हैं। इसमें सारे जो रिएक्शंस हैं वो डिटेल में डिस्कस हुई है benzene diazonium salt की। Benzene diazonium salt के पीवाईक्यू, आ, से पहले एक छोटा सा, अ, important discussion. Benzene diazonium salt को हम लोग पूरे वीडियो में बीडीएस बोलेंगे। इसकी स्ट्रक्चर तो आप लोग जानते ही हो, जिसमें ये जो N2 है, N2 plus वाला ग्रुप, इसको हम लोग बोलते हैं डाइएजो ग्रुप, ठीक है। Benzene diazonium salt के सिंथेसिस के लिए, अ, हम लोग, अ, प्राइमरी एरोमेटिक एमीन्स को diazonium salt में कन्वर्ट करते हैं। इस पूरे प्रोसेस को बोलते हैं डाइएजोटाइजेशन। और इसमें एनिलीन की रिएक्शन हम लोग करवाते हैं NaNO2 यानी कि सोडियम नाइट्राइट और HCl से। लो टेम्परेचर यहाँ पर होना चाहिए 273 से 278 के, तो हमें मिलता है benzene diazonium salt. इस रिएक्शन के लिए जो हम, अ, अ, बेसिकली NaNO2 और HCl ले रहे हैं, ये दोनों मिलकर के पहले HNO2 यानी कि नाइट्रस एसिड ये बनाते हैं, और वो नाइट्रस एसिड बाद में एनिलीन से रिएक्शन करके क्या बनाता है, benzene diazonium salt. तो यहाँ पर HNO2, अ, की इन सिटू प्रिपरेशन होती है, यानी कि हम लोग सीधा नहीं लेते HNO2 क्योंकि वो अनस्टेबल होता है। हम, अ, इन, उसकी इन सिटू प्रिपरेशन करते हैं, जिसको बोलते हैं यानी कि, अ, ड्यूरिंग द रिएक्शन उसकी प्रिपरेशन करते हैं, क्योंकि HNO2 unstable होता है, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टीज में ज्यादा कुछ नहीं है, ये कलरलेस क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है, वाटर में सोल्यूबल होता है, लो टेम्परेचर पे स्टेबल होता है। जैसे ही आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो वाटर से भी रिएक्शन करके फिनॉल में कन्वर्ट हो जाता है, या फिर, आ, वैसे भी आप टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो ये फिनॉल में कन्वर्ट डिकम्पोज हो जाता है। स्टेबिलिटी देख लेते हैं। एलिफेटिक एमीन्स के जो diazonium salt होते हैं वो, आ, आ, अनस्टेबल होते हैं क्योंकि उनमें रेजोनेंस नहीं होता, इसलिए यदि आपने प्राइमरी एमीन से आप, आ, diazonium salt बनाओगे तो वो काफी अनस्टेबल होता है और तुरंत ही अल्कोहल में आपका वो डिकम्पोज हो जाएगा। एरोमेटिक एमीन्स से जो आप diazonium salt बनाते हो, जैसे benzene diazonium salt है, ये ज्यादा स्टेबल होते हैं और यही इंपॉर्टेंट होते हैं, है ना। सारी एप्लीकेशंस एरोमेटिक एमीन्स के जो diazonium salt है उन्हीं की है, क्योंकि ये आ, आ, स्टेबल क्यों होते हैं, क्योंकि इनमें रेजोनेंस होता है, है ना। बेंजीन रिंग N2 plus group के साथ रेजोनेंस में आ जाती है, इसलिए ये रेजोनेंस की वजह से ये एलिफेटिक एमीन्स के जो diazonium salt है उन, उनसे ज्यादा स्टेबल होता है। कौन? आपका एरोमेटिक एमीन्स के diazonium salt, ठीक है, यानी कि benzene diazonium salt. अब आ, सीधी सी बात है कि यदि, आ, ये जो टेम्परेचर है benzene diazonium salt का टेम्परेचर कभी भी 278 के से ऊपर नहीं जाना चाहिए। इसके सारे रिएक्शन, सारे एप्लीकेशन इससे नीचे ही होते हैं। यदि आप इससे ऊ-, ऊपर टेम्परेचर लेके जाओगे तो ये तुरंत ही किसमें डिकम्पोज हो जाएगा, आपके फिनोल में ये डिकम्पोज हो जाएगा, है ना। यानी कि एलिफेटिक एमीन्स तो किसमें डिकम्पोज हो रहे थे, अल्कोहल में। आपका और जो एरोमेटिक एमीन्स का diazonium salt है वो किसमें डिकम्पोज होगा, आपके फिनोल में डिकम्पोज होगा। यानी कि यदि ये टेम्परेचर देखो, सेम रिएक्शन है एनिलीन और एच एन ओ टू, लेकिन यदि टेम्परेचर ये if greater it is greater than two seventy eight के, तो आपको diazonium salt नहीं मिलेगा, आपको फिनोल मिलेगा। बात समझ में आई? ठीक है, यस। अब पीवाईक्यू ले लेते हैं फटाफट। Which of the following is most stable? Diazonium salt दिए हुए हैं, कौन सा स्टेबल है? ये देखिए ए और सी, ये एलिफेटिक एमीन्स के diazonium salt हैं, इनमें रेजोनेंस नहीं होता, ये स्टेबल नहीं होते। यहाँ पर बेंजीन रिंग है, लेकिन ये बेंजीन रिंग और डाइएजो ग्रुप के बीच में यहाँ पर ये सी एच टू ग्रुप आ गया है इस तरह से, तो यहाँ पर भी रेजोनेंस नहीं है, इसलिए ये भी स्टेबल नहीं होता। ये बी आपका benzene diazonium salt है, ठीक है, इसमें रेजोनेंस होता है, जिसकी वजह से ये क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं। आपके एरोमेटिक एमीन्स के diazonium salt रेजोनेंस की वजह से स्टेबल होते हैं, यही सबसे ज्यादा स्टेबल है, यही हमारा आंसर है, कौन, बी। अब चलते हैं केमिकल रिएक्शंस देखते हैं benzene diazonium salt की। इनको हम लोगों ने दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया, एक तो वो जिसमें reaction involving replacement of diazo group, यानी कि जो डाइएजो ग्रुप है एन टू प्लस उसका इसमें रिप्लेसमेंट हो जाता है, ठीक है। एक वो रिएक्शंस जिसमें रिटेंशन ऑफ डाइएजो ग्रुप, यानी कि जो डाइएजो ग्रुप है एन टू प्लस वो मेंटेन रहता है, वो बना रहता है बेंजीन रिंग के साथ, ठीक है। तो सबसे पहले पहली वाली रिएक्शन देखते हैं, reaction involving replacement of diazo group. Diazo group का रिप्लेसमेंट बहुत इजीली हो जाता है, है ना, बेंजीन रिंग में। क्यों? क्योंकि ये जो एन टू प्लस ग्रुप है ये बहुत अच्छा लिविंग ग्रुप है, जैसे ही कोई न्यूक्लियोफाइल आएगा ये बेंजीन को छोड़ करके अपना रास्ता ले लेगा, है ना। तो इस तरह से ये देखिए ये benzene diazonium salt है। यदि ये आ, आ, क्या बोलते हैं, ये जो diazonium ग्रुप है अच्छा लिविंग ग्रुप होने की वजह से N2 की फॉर्म में ये बाहर निकल जाएगा और ये आपका यहाँ पर कैटायन बन गया। उसके बाद कोई भी जो एनायन होगा वो न्यूक्लियोफिलिक इस पे अटैक करेगा और उसका रिप्लेसमेंट हो जाएगा इस तरह से डाइएजो ग्रुप का। और ये जो रिएक्शंस हैं जिनमें डाइएजो ग्रुप का रिप्लेसमेंट होता है किसी भी एनायन से, है ना, ये देखिए C N minus X minus O H minus, किसी भी एनायन से या किसी भी न्यूक्लियोफाइल से आपका जो एन टू प्लस है डाइएजो ग्रुप का यदि डिस्प्लेसमेंट होता है, है ना, तो वो रिएक्शन एस एन वन का एग्जाम्पल है। ये इंपॉर्टेंट है, यानी कि ये जो displacement of diazo group by any nucleophile, ये किसका एग्जाम्पल है, एस एन वन रिएक्शन का, ठीक है। अब displacement by C L minus B R minus C N minus, ये फटाफट देख लेते हैं, है ना। तो आ, इसमें दो रिएक्शन है, एक तो आपकी सैंडमेयर रिएक्शन है, एक आपकी गैटरमैन रिएक्शन है। सैंडमेयर रिएक्शन में आप जानते ही हैं कॉपर का सोल्ट प्लस में आ, आ, वो एच सी एल लेंगे, यदि आपको सी एल से करना है तो एच सी एल लेना पड़ेगा, सी यू बी आर और आपको एच बी आर लेंगे तो आपको बी आर मिल जाएगा यहाँ पर एन टू जो ग्रुप की जगह। यदि सी यू सी एन और के सी एन लेंगे तो आपको क्या मिलेगा वहां पर, सी एन यानी कि साइनोबेंजीन, ठीक है। इधर यदि आप कॉपर का सोल्ट न लेकर के कॉपर भी सीधा ले सकते हैं, कॉपर और एच सी एल लेंगे तो भी आपको क्लोरोबेंजीन मिलेगा, C U plus B H B R लेंगे तो भी आपको ब्रोमोबेंजीन मिल जाएगा। इस कॉम्बिनेशन को बोलते हैं गैटरमैन रिएक्शन, ठीक है। तो इस तरह से दो रिएक्शंस हैं, सैंडमेयर और गैटरमैन रिएक्शन, जिनसे हम लोग ये जो एन टू प्लस ग्रुप है डाइएजो ग्रुप, इसको डिस्प्लेस कर सकते हैं सी एल बी आर और सी एन माइनस से, ठीक है। यानी कि आप क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन और साइनोबेंजीन बना सकते हैं, ठीक है।
अब यदि हमें आयोडोबेंजीन बनाना होगा तो क्या करेंगे, उसके लिए सीधा बीडीएस की रिएक्शन किससे करवाएंगे, केआई से, आपको मिलेगा आयोडोबेंजीन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यदि आपको फ्लोरोबेंजीन बनाना है, क्लोरोबेंजीन और ब्रोमोबेंजीन तो आपने सैंडमेयर रिएक्शन से बना लिया, गैटरमैन रिएक्शन से बना लिया, है ना। आयोडोबेंजीन के लिए आपने देख लिया केआई से रिएक्शन करानी है, डिस्प्लेसमेंट बाई एफ माइनस, यानी कि आपको फ्लोरोबेंजीन बनाना है तो आपकी, आपको बीडीएस की रिएक्शन करानी पड़ेगी एच बी एफ फोर से, यानी कि फ्लोरोबोरिक एसिड से, इस, है ना। तो इससे जो फ्लोरोबोरेट है उसका diazonium salt बनेगा और यदि उसको आप हीटिंग करेंगे तो वो सीधा किस में कन्वर्ट हो जाएगा, फ्लोरोबेंजीन में। तो इस तरह से आपने जो diazonium ग्रुप है उसको डिस्प्लेस कर दिया किससे, एफ माइनस से, बन गया आपका फ्लोरोबेंजीन। ये एक नेम रिएक्शन, इसको बोलते हैं बाज सीमान रिएक्शन, ठीक है। ये देखो ये लिखा हुआ है बाज सीमान रिएक्शन, ओके। अब फर्स्ट ग्रेड में क्वेश्चन आ गया, Baz Schiemann reaction of first grade 2013 में, Baz Schiemann reaction of benzene diazonium salt is, भाई ये कौन सी रिएक्शन है, है ना। तो हम जानते हैं बाज सीमान रिएक्शन में N2 plus का डिस्प्लेसमेंट किससे होता है, F माइनस से हो जाता है, ठीक है, benzene diazonium salt में। और ये आपका क्या बनता है, सीधा फ्लोरोबेंजीन बनता है। तो इसकी हमारी बात हो रखी है ना, यदि कोई भी न्यूक्लियोफाइल diazonium ग्रुप को डिस्प्लेस करता है तो वो आपका एस एन वन का एग्जाम्पल है, सब्सटीट्यूशन, न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन यूनिमोलिकुलर, ठीक है, है ना। यानी कि पहले कैटायन बनता है बाद में अटैक होता है, दो स्टेप होती है ना एस एन वन की, ठीक है। पहले आपका जो कैटायन है वो बनता है, बाद में न्यूक्लियोफाइल आकर के उसके ऊपर अटैक करता है। तो ये एस एन वन के एग्जाम्पल हैं सारे के सारे, है ना। इवन ये जो सैंडमेयर और गैटरमैन रिएक्शन है ये भी सारे के सारे एस एन वन के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो आप इस चीज को भूलना मत कि यदि डायजो ग्रुप का यदि हम लोग किसी भी न्यूक्लियोफाइल से डिस्प्लेस करते हैं, that is the example of S N one, जैसे बाज सीमान रिएक्शन का एग्जाम्पल देकर के इन्होंने पूछ लिया। यस, एसीएफ 2011 में ये क्वेश्चन आया हुआ है। इन्होंने कहा है कि ये बीडीएस है, इसकी reaction C U two C L two H C L से करवाएंगे तो क्लोरोबेंजीन बनेगा, तो कौन सी रिएक्शन है। देखिए अभी हमने देखा है सी you C L plus यदि एच सी एल आप लेते हैं तो वो सैंडमेयर रिएक्शन होगी, तो ये एक सैंडमेयर रिएक्शन है, ठीक है। ये गैटरमैन रिएक्शन ऑप्शन दिया हुआ है, लेकिन इसमें सी you plus H C L लेते हैं, सी you C L नहीं लेते, कॉपर का सॉल्ट नहीं लेते, तो इसका आंसर आएगा 3 नंबर गैटरमैन रिएक्शन, ठीक है। अब ये जेई में ऑनलाइन 2014 में क्वेश्चन आया हुआ है, conversion of BDS to chlorobenzene, chlorobenzene में कन्वर्ट कर दिए, कौन सा है, किसका एग्जांपल है। तो भाई क्लोरोबेंजीन में कन्वर्ट हम गैटरमैन और सैंडमेयर दोनों से कर सकते हैं, यहाँ केवल सैंडमेयर का ऑप्शन मिला है हमें, इसलिए यही इसका आंसर है, ठीक है। फिर ऑनलाइन जो जेई का एग्जाम 2012 में ये क्वेश्चन आया कि conversion of benzene diazonium chloride to bromobenzene, वो कौन सी रिएक्शन है। तो भाई ब्रोमोबेंजीन भी हम लोग दोनों से बना सकते हैं, गैटरमैन और सैंडमेयर से। यहाँ पर चारों में सैंडमेयर कहीं नहीं है, केवल गैटरमैन रिएक्शन है, तो सी हमारा आंसर है। आप बात को समझ गए, है ना, है ना, ठीक है। तो क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन ये हम लोग दोनों से बना सकते हैं, लेकिन इन्होंने ऑप्शन दिया है उस हिसाब से हमारा आंसर होगा। डिस्प्लेसमेंट बाई OH, यानी कि आप ये जो पूरा diazonium ग्रुप है इसको OH से डिस्प्लेस कर देंगे तो फिनोल बनेगा। अब आपको करना क्या पड़ेगा, इस बीडीएस को सिर्फ वाटर के साथ है ना, गर्म करना पड़ेगा एसिडिक मीडियम में। जैसे ही आप वाटर के साथ एसिडिक मीडियम में गर्म करोगे वैसे ही ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, आपके फिनोल में कन्वर्ट हो जाएगा। कौन, आपका बीडीएस, ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा diazonium ग्रुप का OH से। अब इसी पे एक क्वेश्चन आ गया, ये देखिए फर्स्ट ग्रेड 2011 में क्या आया, इन्होंने लिया प्राइमरी एमीन, एरोमेटिक एमीन यानी कि एनिलिन लिया। एनिलिन का ये देखिए डायजोटाइजेशन रिएक्शन यहाँ पर लिखा हुआ है, NaNO2, HCl और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड यानी कि डायजोटाइजेशन रिएक्शन है। इसका मतलब ए जो आपका बनेगा वो तो benzene diazonium chloride बनेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। उसकी बाद में H2O के साथ रिएक्शन है एसिडिक मीडियम में, ठीक है, है ना, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ना, H2O की, H2O के साथ रिएक्शन है एसिडिक मीडियम में तो वो फिनोल बनेगा। अभी तो हमने देखा है H2O के साथ गर्म कर दो एसिडिक मीडियम में फिनोल बनेगा, तो आंसर इसमें फोर आएगा, benzene diazonium chloride और फिनोल, ठीक है। चलते हैं आगे, केमिस्ट 2011 में ये क्वेश्चन है, On boiling benzene diazonium chloride को बॉयल करेंगे किसके साथ, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड। भाई एक ही बात है, आप H2O के साथ इसमें रिएक्शन होगी और एसिडिक मीडियम में होगी तो वही फिनोल बनेगा। बीडीएस किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, फिनोल में, है ना। तो आप इससे कंफ्यूज ना हो कि इन्होंने H2SO4 लिखा है या क्या लिखा है। यदि एसिडिक मीडियम है और वाटर वहां पर है तो फिनोल ही बनना है। Which of the following reagent will convert P methyl benzene diazonium chloride, यानी कि आपका पैरामिथाइल benzene diazonium chloride ये वाला, इसको किसमें, पी क्रिसोल में, यानी कि इसमें। अब आप देखिए क्या कन्वर्जन हो रहा है भाई, ये जो diazonium ग्रुप है इसका किसमें, किससे डिस्प्लेस हो रहा है, ये OH से। तो अभी तो आपने देखा कि H2O से रिएक्शन करा दो, है ना, एसिडिक मीडियम में H2O से रिएक्शन करा दो तो क्या होगा, ये जो diazonium ग्रुप है वो OH में कन्वर्ट हो जाएगा। बी आपका इसमें आंसर आएगा, रिएजेंट हमें H2O चाहिए, ठीक है। तो जो diazonium ग्रुप है वो OH से डिस्प्लेस हो जाता है, बन जाते हैं phenols. Okay, displacement by phenyl group, यानी कि आप ये जो diazonium ग्रुप है इसको फिनाइल जो ग्रुप है उसे डिस्प्लेस कर दें तो एक बेंजीन रिंग और जुड़ जाएगी यहाँ पर, तो बाइफेनिल्स बन जाएंगे, ठीक है। इसको बोलते हैं गोम्बर्ग रिएक्शन। अब यहाँ पर रिएजेंट देखो, दो रिएजेंट यूज ले सकते हैं। एक तो आप ये बेंजीन प्लस NaOH यदि आप लेंगे तो भी गोम्बर्ग रिएक्शन हो सकती है, बाइफेनिल प्रोडक्ट बनेगा। इसके अलावा कॉपर और अल्कोहल आप लेंगे, है ना, यानी कि copper metal in presence of alcohol, इन दोनों को साथ यदि, इन दोनों के साथ यदि बीडीएस की रिएक्शन करवाएंगे तो भी आपकी गोम्बर्ग रिएक्शन होगी और प्रोडक्ट बनेंगे बाइफेनिल्स। तो बाइफेनिल बनाने के लिए दो रिएजेंट हैं, सुन लो, benzene plus NaOH, copper plus आपका अल्कोहल, दोनों में से कोई सा भी ले सकते हो, ठीक है, गोम्बर्ग रिएक्शन हो जाएगी। अब ये क्वेश्चन आया हुआ है कब, 2015 फर्स्ट ग्रेड और आपका असिस्टेंट प्रोफेसर 2016 में। इन्होंने क्या पूछा है, इन्होंने एक रिएक्शन दे दी, ये देखो ये benzene diazonium salt है आपका, H S O four minus का यहाँ पर एन I N C L नहीं लिया, H S O four minus लिया, कोई बात नहीं, हम पहचान गए बी डी एस है ये। इसकी रिएक्शन करवाई है अल्कोहल प्लस कॉपर पाउडर से, तो अल्कोहल प्लस कॉपर पाउडर, इसका मतलब ये हो गई गोम्बर्ग रिएक्शन। गोम्बर्ग रिएक्शन में क्या बनते हैं भाई बताना जरा, बाइफेनिल्स बनते हैं, ठीक है। तो बाइफेनिल्स हमने अभी देखे हैं ना, तो ये इसमें तीन नंबर ये आंसर होगा बाइफेनिल्स, ठीक है। दो बार आ गया ये क्वेश्चन, बच के रहना जरा, ठीक है। अब है Replacement of NO2 group, यानी कि आप जो diazonium ग्रुप है उसको NO2 से रिप्लेस कर देंगे तो बनेगा आपका नाइट्रोबेंजीन। ये देखो NO2 से हमने इस पूरे ग्रुप को NO2 से डिस्प्लेस कर दिया, आपका NO2 group वहां पर आ गया। NO2 group से डिस्प्लेसमेंट करने के लिए दो रिएजेंट चाहिए, एक तो NaNO2 plus में कॉपर, यानी कि कॉपर की प्रेजेंस में NaNO2 से रिएक्शन कराओगे तो आप diazonium ग्रुप को NO2 से डिस्प्लेस कर सकते हैं। इसके अलावा NO2 से डिस्प्लेस करने के लिए यानी कि नाइट्रोबेंजीन बनाने के लिए आप HNO2 plus में क्यूप्रस ऑक्साइड भी ले सकते हैं। दो रिएजेंट है भाई यहाँ पर भी, यानी कि आपको diazonium ग्रुप को यदि आपको आ, क्या बोलना है, क्या बोलते हैं, NO2 group से डिस्प्लेस करना है diazonium ग्रुप को, तो दो रिएजेंट हैं वो आपको मैंने बता दिए हैं कौन से कौन से रिएजेंट है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन देखिए जरा, फर्स्ट ग्रेड 2018 में आया है। ये हमारी प्राइमरी एरोमेटिक एमीन है, इसका ये इन्होंने डायजोटाइजेशन करवा दिया NaNO2 plus में HBF4, ठीक है। तो इसका हो गया डायजोटाइजेशन। डायजोटाइजेशन होकर के क्या बनेगा अभी बताता हूं मैं आपको। डायजोटाइजेशन से होकर के इसमें क्या बनेगा, यस, इसमें आपका ये वाला BDS बनेगा, क्योंकि इन्होंने NaNO2 के साथ HCl नहीं लिया। HCl लेते तो benzene diazonium chloride बनता, लेकिन उन्होंने लिया है HBF4, है ना। तो ये वाला यहाँ पर एनायन आपका BF4 minus होगा, ठीक है। तो ये हो गया BDS, ठीक है। इसकी रिएक्शन NaNO2 और कॉपर पाउडर से कराएंगे तो वो जाहिर सी बात है जो diazonium ग्रुप है वो NO2 से डिस्प्लेस हो गया और बन गया आपका नाइट्रोबेंजीन। अब इन्होंने क्वेश्चन में क्या किया है, क्वेश्चन में यहाँ देखो नीचे भी एक NO2 दिया है, ठीक है। तो उस NO2 से भाई कोई मतलब ही नहीं है इस रिएक्शन में, वो NO2 यहाँ रिएक्टेंट में ऐसे कैसे लगा हुआ है, प्रोडक्ट में भी ऐसे कैसे लगा हुआ रह जाएगा। तो आपका ये वाला प्रोडक्ट है जिसमें दोनों NO2 para position पे आ गए। देखो कितनी अच्छी बात है, दोनों NO2 para position पे आप यदि सीधा नाइट्रोबेंजीन का नाइट्रेशन कराएंगे ना तो आ ही नहीं सकते, क्योंकि नाइट्रोबेंजीन जो NO2 है वो मेटा डायरेक्टिंग है। यदि आप इसका नाइट्रेशन कराएंगे तो प्रोडक्ट बनेगा आपका मेटा डायरेक्टिंग। बात आपको समझ में आ रही है, ठीक है। दोनों जो NO2 है वो मेटा पोजीशन पे आएंगे। यहाँ थोड़ा सा पेन धोखा दे रहा है लेकिन ये लिखा नहीं जा रहा, कोई बात नहीं। तो आ, हम्म मेटा पोजीशन पे यहाँ पर NO2 आएंगे यदि आप नाइट्रोबेंजीन का नाइट्रेशन कराएंगे तो। तो देखिए बीडीएस को, बीडीएस की हेल्प से हमने क्या किया, दो NO2 को पैरा पोजीशन में ला दिया, ठीक है। तो ये एक आ, एक अच्छा रास्ता है दो NO2 को पैरा पोजीशन में लाने के लिए। आंसर हमारा तीन होगा। रिएक्शन में जो कन्वर्जन हो रहा है NO2 से डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो तो आप समझ ही गए। दो रिएजेंट इसके लिए यूज ले सकते हैं, ये भी आप समझ गए। ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं। कॉपर पाउडर की प्रेजेंस में इथेनॉल की रिएक्शन होगी तो आपका बाइफेनिल्स बनेंगे, चार नंबर ऑप्शन है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे चलते हैं। डिस्प्लेसमेंट बाई एफ माइनस, ये तो हम देख ही देख ही चुके हैं बाद सीमान रिएक्शन जिसमें फ्लोरोबेंजीन बनते हैं, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। इससे रिलेटेड ए आई ट्रिपल ई दो हजार दस में ये क्वेश्चन आया हुआ है। ये आपका एनिलिन है, ये इसका डायजोटाइजेशन हो गया, ए बन गया, तो ए तो भाई benzene diazonium salt है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
और उसका एच बी एफ फोर से रिएक्शन होगा, है ना, तो वो फिर जो आपका एन टू ग्रुप है, N two plus diazonium group है, वो आपका किससे हो जाएगा, ये देखो ये benzene diazonium salt बन गया, ए, ए आपका ये है, एच बी एफ फोर से रिएक्शन होगी, एच बी एफ फोर से रिएक्शन होगी तो ये वाला benzene diazonium salt बनेगा। इसको आप जैसे ही गर्म करेंगे तो इसमें से बी एफ थ्री है और एन टू है वो बाहर निकल जाएंगे और फ्लोरोबेंजीन बन जाएगा, यानी कि इसमें आपका आंसर होना चाहिए benzene diazonium chloride and fluorobenzene. तो आपने देखा ये पूरा क्या है, एनिलीन किसमें कन्वर्ट हो गया, एनिलीन आपका सीधा फ्लोरोबेंजीन में कन्वर्ट हो गया। देखो कितना ज्यादा एप्लीकेशन है benzene diazonium salt के, एनिलीन को आपने फ्लोरोबेंजीन में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। पहले आप बी डी एस बनाएंगे, फिर एच बी एफ फोर से रिएक्शन कराएंगे, हीटिंग करेंगे, बनेगा fluorobenzene. Fluorination of aromatic ring is easily accomplished by taking benzene diazonium salt. ये देखो एक्चुअल में बेंजीन को सीधा कन्वर्ट करना बहुत मुश्किल है, है ना, फ्लोरोबेंजीन में, इसलिए benzene diazonium salt की हेल्प से हम आराम से ऐसा कर सकते हैं। तो इन्होंने पूछा है कि भाई आप ये जब ये करते हो, ठीक है, आ, आ, ये फ्लोरोबेंजीन बनाते हो, ठीक है, तो ये जो आ, आ, diazonium salt बनता है कौन सा, एन टू प्लस और आपका, चलो ऊपर हमारे पास वो है, यस ये रहा, ये जो benzene diazonium salt बनता है एच बी एफ फोर से रिएक्शन कराने के बाद में, ये वाला है ना, इसको आगे और किस रिएजेंट से रिएक्शन कराने की जरूरत है ताकि फ्लोरोबेंजीन बने, ये उन्होंने पूछा है। तो भाई कोई रिएजेंट नहीं चाहिए हमसे, हमें सिर्फ हीटिंग करनी होती है, है ना, तो केवल हीट ही काफी है, है ना। तो यहाँ पर आएगा आंसर ये ओनली हीटिंग, यानी कि इन्होंने सेकंड स्टेप का जो रिएजेंट है वो पूछा है, तो वो केवल हीटिंग होगा, है ना। अब आपका ये आ, किसमें क्वेश्चन है, अभी दो हज़ार इक्कीस जेई का क्वेश्चन है ये, ठीक है। ये आपका एनिलीन है, ये डायजोटाइजेशन की रिएक्शन है, तो एक्स तो आपका हो गया benzene diazonium salt, ठीक है। अब इन्होंने पूछा है एक ऐसा ए मतलब ए यानी कि कौन सा रिएजेंट लें कि वो benzene diazonium salt किसमें कन्वर्ट हो जाए, फिनोल में कन्वर्ट हो जाए। तो भाई ए हमने देख, एक्स हमने देख लिया, एक्स benzene diazonium salt है, इसका मतलब एक्स ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, इन दोनों में से कोई एक, एक आंसर होगा ए और सी में से। तो अब देख लेते हैं ए यानी कि benzene diazonium salt को किससे रिएक्शन करवाएं कि वो फिनोल में कन्वर्ट हो जाए, तो भाई वाटर से रिएक्शन कराएंगे, है ना, तो फिनोल में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये आपका सी आंसर होगा। इसमें एक्स की वैल्यू benzene diazonium salt और ए की वैल्यू क्या होगी, एच टू ओ। इसी तरह से ये जेईई मेन दो हज़ार पंद्रह का क्वेश्चन है, काफी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें इन्होंने कहा है कि इन द रिएक्शन ये आपका आ, वो हो गया primary aromatic amine diazotization D, D तो अब कंफर्म हो गया कि डी हमारा क्या है, आपका benzene diazonium salt है। अब उसकी सी you C N और के सी एन से रिएक्शन करवाई है, ये देखो सैंडमेयर रिएक्शन है, ठीक है, सैंडमेयर रिएक्शन है। तो अब आप जानते हो ये किसमें साइनोबेंजीन बनेगा इसमें, है ना, यानी कि जहां आपका एन एच टू है वहां आपका अब सी एन आएगा, तो इसमें सी प्रोडक्ट होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इजी सा मेथड है, इजी सी रिएक्शन है, ठीक है। diazonium salt बनाओ, C U C N K C N से रिएक्शन कराओ तो डायजो ग्रुप सी एन से डिस्प्लेस हो जाएगा, बन जाएगा साइनोबेंजीन, कोई दिक्कत नहीं है। A and B in the following reaction, इसमें ए एंड बी, तो ये आपका एनिलीन है, ये आपका डाइजोटाइजेशन है और उसकी रिएक्शन करवा रहे हैं KCN से। तो भाई डाइजोटाइजेशन होने के बाद में KCN से रिएक्शन कराएंगे तो आपका बनेगा प्रोडक्ट कौन सा, साइनोबेंजीन। क्या बनेगा, ये बनेगा। तो आपका एक प्रोडक्ट तो ये हो गया, कौन सा, ए, ठीक है। अब उसके बाद में आपने इसका रिडक्शन करवाया, ये देखो साइनोबेंजीन का रिडक्शन है। अब आपने एल्डिहाइड चैप्टर में पढ़ा होगा कि साइनोबेंजीन को रिड्यूस कराने से वो सीधा किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, एल्डिहाइड में। तो यानी कि बी आपका एक एरोमेटिक एल्डिहाइड है, तो आपका प्रोडक्ट बनेगा डी, जिसमें ए तो आपका साइनोबेंजीन होगा और बी आपका एरोमेटिक एल्डिहाइड होगा। अच्छा ये क्वेश्चन था, काफी अच्छा क्वेश्चन था जेई 2021 से, ठीक है, गड़बड़ क्वेश्चन था ये। और इसमें देखो डायरेक्ट कन्वर्जन NH2 group, यानी कि NH2 group का सीधा हमने किसमें कन्वर्ट कर दिया, CHO aldehyde में। तो एरोमेटिक एमीन्स को हमने सीधा एरोमेटिक एल्डिहाइड में कन्वर्ट कन्वर्जन कर दिया। इस जो क्वेश्चन है उसमें काफी अच्छा क्वेश्चन था, तीन रिएक्शन इन्होंने साथ पूछ ली। अब यदि हमें एरोमेटिक एमीन्स को सीधा एरोमेटिक एसिड्स में कन्वर्ट करना हो, कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट करना हो, एनिलीन को आपको बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट करना हो, तो कैसे करेंगे, बहुत ईजी है। आप लीजिए एनिलीन, एनिलीन का करवाइए डाइजोटाइजेशन, बनेगा आपका बीडीएस। बीडीएस की आप कराइए सैंडमेयर रिएक्शन, CuCN और KCN से रिएक्शन कराइए, बनेगा साइनोबेंजीन। साइनोबेंजीन का आप कराइए हाइड्रोलाइसिस। तो हमेशा ही जो साइनो जो आरसीएन होते हैं इनका जब भी आप हाइड्रोलाइसिस कराओगे तो वो R C double O H में कन्वर्ट हो जाते हैं, यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये देखो यहाँ पर आ गया ये कार्बोक्सिलिक एसिड। जैसे ही आपने साइनोबेंजीन का हाइड्रोलाइसिस आप करवाएंगे एसिडिक मीडियम में, वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में, CN group, ठीक है। तो आपने देखा NH2 group सीधा किसमें कन्वर्ट हो गया, आपके सी डबल ओ एच में। तो एनिलीन से सीधा आपको मिलेगा कार्बोक्सिलिक एसिड। तो benzene diazonium salt है वो बेसिकली बहुत सारे फंक्शनल ग्रुप्स के बीच में कन्वर्जन का आपको रास्ता बताता है, ठीक है। अब जो N2 plus group है उसका डिस्प्लेसमेंट हम देखने वाले हैं H से, यानी कि आपको आप मिलेगा यदि आप इस ग्रुप का H से डिस्प्लेस कर देंगे, है ना, तो आपको मिलेगा बेंजीन। इसके लिए यानी कि benzene diazonium salt को बेंजीन में कन्वर्ट करने के लिए तीन रिएजेंट है। एक तो आप इथेनॉल से रिएक्शन करवाइए, ठीक है, या आप हाइपोफॉस्फोरस एसिड जिसको phosphonic phosphinic acid sorry phosphinic acid H three P O two भी बोलते हैं, या आप उससे रिएक्शन करवाइए, या आप रिएक्शन करवाइए NaBH4 से। अब देखिए ये तीनों हैं वो रिड्यूसिंग रिएजेंट है, है ना। इसका मतलब साफ है benzene diazonium salt का आप रिडक्शन करवाइए, माइल्ड जो रिड्यूसिंग एजेंट है ना, ये कमजोर रिड्यूसिंग एजेंट है तीनों के तीनों ही, ठीक है। इनसे आप यदि रिडक्शन करवाएंगे माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट से, तो benzene diazonium salt में diazonium ग्रुप का डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा H से, आपको मिलेगा प्रोडक्ट बेंजीन, ठीक है। बेंजीन इसमें प्रोडक्ट मिल रहा है तीनों रिएजेंट के साथ में। यदि आप कंफ्यूज यहाँ पर ये मत होना, देखो इथेनॉल की यहाँ पर ये सेकंड रिएक्शन आ गई है। एक अभी हमने देखा था कॉपर पाउडर की प्रेजेंस में इथेनॉल, है ना, तो वो तो था गोम्बर्ग रिएक्शन और बाइफेनिल प्रोडक्ट था, उससे कंफ्यूज मत होना। यहाँ हम केवल इथेनॉल ले रहे हैं, ठीक है। यदि आपने केवल इथेनॉल लिया तो बनेगा बेंजीन, ठीक है। अब इथेनॉल की जगह यदि मीथेनॉल लिखा हुआ आ जाए तो भी क्या बेंजीन बनेगा? नहीं, मीथेनॉल लिखा हुआ है तो आपको प्रोडक्ट बनेगा एनिसोल, यानी कि diazonium salt की मीथेनॉल से रिएक्शन कराएंगे तो एनिसोल बनेगा और इथेनॉल से कराएंगे तो बेंजीन बनेगा, ठीक है। और इथेनॉल प्लस कॉपर लेंगे तो आपका बाइफेनिल बनेगा, गोम्बर्ग रिएक्शन हो जाएगी, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। अब ये नीट 2013 में ये क्वेश्चन आया है, इन्होंने कहा इस रिएक्टेंट को इस प्रोडक्ट में कन्वर्ट करना, ठीक है। अब आप देखो चेक करो इनको क्या कन्वर्जन हुआ, कुछ नहीं हुआ, NO2 NO2 maintain है, Br Br भी अपनी जगह है, तो क्या हुआ भाई, ये diazonium ग्रुप गायब हो गया यहाँ से, यानी कि इसकी जगह आ गया यहाँ पर हाइड्रोजन, ठीक है। हाइड्रोजन आ गया तो diazonium ग्रुप को हाइड्रोजन से डिस्प्लेस करने के लिए अभी तो हमने देखा है तीन रिएजेंट हो सकते हैं, एक तो इथेनॉल हो सकता है, एक आपका H3PO2 हो सकता है हाइपोफॉस्फोरस एसिड, एक आपका हो सकता है NaBH4। ये तीनों रिड्यूसिंग एजेंट है, इनसे रिड्यूस करा दो, ठीक है, तो जो diazonium ग्रुप है हाइड्रोजन से डिस्प्लेसमेंट, तो यहाँ पर बी आंसर आएगा, देखो, ठीक है, बी आंसर यहाँ पर आएगा, H3PO2 and H2 से रिएक्शन करवाइए और कन्वर्जन है उसको आराम से पूरा कीजिए। अब हम वो रिएक्शन लेने वाले हैं जिसमें reaction involving retention of diazo group, यानी कि diazonium ग्रुप है वो बना रहता है, वो डिस्प्लेस नहीं होता, ठीक है। जहां भी हमने डिस्प्लेसमेंट देखा है वो आपकी मैक्सिमम एग्जांपल किसके थे, एस एन वन के थे। अब जो रिटेंशन ऑफ डायजो ग्रुप यानी कि diazonium ग्रुप बना रहेगा, उसमें सबसे पहली रिएक्शन है रिडक्शन ऑफ बीडीएस, है ना, benzene diazonium salt का रिडक्शन। तो सबसे पहला रिड्यूसिंग एजेंट है हमारा SnCl2 plus HCl। SnCl2 plus HCl आप लेंगे तो आपको मिलेगा फेनिल हाइड्रेजीन, फेनिल हाइड्रेजीन। ये देखो डायजोन, diazonium ग्रुप के ये जो दोनों नाइट्रोजन है वो बने हुए हैं, है ना। तो हाइड्रोजन तो आप जानते ही हो, हाइड्रोजन तो बताने की जरूरत नहीं है, NH2 NH2 ये आपका हाइड्रोजन है, ठीक है। यदि एक हाइड्रोजन हटा करके यहाँ पर फेनिल रिंग लगा दो तो ये बन गया आपका क्या, फेनिल हाइड्रोजन, है ना। तो ये काफी इजी है, इसको याद करना, ध्यान रखना, SnCl2 plus HCl phenyl hydrazine, ठीक है। यदि आपने रिड्यूसिंग एजेंट चेंज कर दिया और स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट ले लिया इसकी जगह, वो आपका है S N, sorry Z N plus H C L, zinc plus H C L आपने ले लिया, ये स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है, ये पहले तो कन्वर्ट करेगा फेनिल हाइड्रोजन में, ठीक है, और लेकिन रिएक्शन यही नहीं रुकेगी और फर्दर रिडक्शन और होगा Z N C L two, Z N और एच सी एल के साथ में, और फाइनल प्रोडक्ट बनेगा एनिलिन। तो याद रखिएगा बीडीएस का रिडक्शन हम दो रिएजेंट से करवा सकते हैं, S N C L two H C L और जेड एन एच सी एल से। पहले वाले में प्रोडक्ट बनता है फेनिल हाइड्रोजन, दूसरे वाले में रिएक्शन फेनिल हाइड्रोजन तक नहीं रुकती है, आगे तक जाती है और आपको प्रोडक्ट मिलता है एनिलिन, किसमें, जिंक प्लस एच सी एल, यदि आप रिड्यूसिंग एजेंट लेंगे तो, ठीक है। अब इसी पे क्वेश्चन आया हुआ है फर्स्ट ग्रेड 2018 में कि phenyl hydrazine is prepared by, यानी कि by reduction of benzene diazonium chloride with, यानी कि किसके साथ रिडक्शन करवाएं कि फेनिल हाइड्रोजन बन जाए, ठीक है। तो किसके साथ रिडक्शन कराएं फेनिल हाइड्रोजन के लिए, तो एक ही है S N C L two plus H C L. तो ये आपका तीन नंबर यहाँ पर आंसर है। यदि ये यहाँ पर कहता है कि एनिलिन किससे बनती है रिडक्शन पर, तो यहाँ पर Z N H C L answer आता, कोई दिक्कत नहीं है, वो इन्होंने ऑप्शन दिया हुआ भी है, देखो नहीं वो नहीं दिया हुआ, कोई बात नहीं, है ना।
अब ये जेई के क्वेश्चन में आ, क्या पूछा हुआ है, complete reduction of benzene diazonium chloride with Z N H C L. ये लो भाई दूसरे रिड्यूसिंग एजेंट का क्वेश्चन आ गया। बीडीएस का आपको रिडक्शन कराना है और कंप्लीट रिडक्शन कराना है जेड एन एच सी एल से। प्रोडक्ट क्या मिलेगा, प्रोडक्ट आपको एनिलिन मिलेगा, फेनिल हाइड्रोजन नहीं मिलेगा ना। ये कंफ्यूज किया इन्होंने यहाँ पर, जेई का क्वेश्चन आखिर, तो एनिलिन इसमें आंसर होगा। अब benzene diazonium salt की सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है वो है कपलिंग रिएक्शन, जिसमें आपको प्रोडक्ट मिलते हैं एजोडाइज, एजो कंपाउंड मिलते हैं। कपलिंग रिएक्शन कब होती है, जब बीडीएस रिएक्ट करता है इलेक्ट्रॉन रिच एरोमेटिक कंपाउंड यानी कि OH ग्रुप वाले फिनोल, और जब एरोमेटिक रिंग से एनिलिन और NH2 group लगा हुआ हो, फिनोल और एनिलिन से रिएक्शन करता है तो कपलिंग रिएक्शन होती है और कलर्ड एजो कंपाउंड बनते हैं। इस रिएक्शन को बोलते हैं कपलिंग रिएक्शन, ठीक है, कि कपलिंग हो जाती है दोनों कंपाउंड की। ये जो एजो कंपाउंड होते हैं ये डाइज और इंडिकेटर के रूप में यूज होते हैं। एजो कंपाउंड ये कलर्ड होते हैं। कलर्ड क्यों होते हैं? क्योंकि इनमें एक्सटेंडेड कंजुगेशन होता है, है ना। जो डाइएजो ग्रुप है वो दोनों बेंजीन रिंग के बीच में कंजुगेशन कंटिन्यू करने का काम करता है, कंजुगेशन को एक्सटेंड कर देता है, जिसकी वजह से वो विजिबल रेंज में एब्जॉर्प्शन करते हैं और वो कलर्ड होते हैं, कलर्ड दिखाई देते हैं आपके कौन, डाइएजो कंपाउंड्स। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो इस सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कपलिंग रिएक्शन का, वो ये रहा जहां मैं टिक कर रहा हूं। ये जो कपलिंग रिएक्शन है ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का एग्जांपल है, सुन लो। जहां पर इलेक्ट्रोफाइल कौन सा होता है, ये आपका benzene diazonium जो ग्रुप है ना, ये इलेक्ट्रोफाइल का काम करता है, ठीक है। और ये दूसरे जो इलेक्ट्रॉन रिच एरोमेटिक रिंग होती है, जैसे आपका फिनोल एनिलिन, उस पर ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन परफॉर्म करता है। तो कपलिंग रिएक्शन किसका एग्जांपल है, भूलना मत, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का, ठीक है, जहां पर इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है। अब दो कपलिंग रिएक्शन है जो बेसिक वो हम देख लेते हैं। यहाँ पर benzene diazonium salt फिनोल के साथ रिएक्शन कर रहा है, फिनोल के साथ रिएक्शन कर रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना, diazonium salt लिखना है, ये फिनोल लिखना है, इस तरह से OH ग्रुप को दूसरी साइड रखना है। एक यहाँ से देखो HCl माइनस कर दो, बाकी कंपाउंड को एज इट इज लिख दो, ये आपका आ गया P hydroxy azobenzene. P hydroxy का मतलब पैरा पोजीशन पे हाइड्रोक्सी है और एजोबेंजीन है, ठीक है, ये इसको एजोबेंजीन बोलते हैं, ये आपका पैरा पोजीशन पे हाइड्रोक्सी। ये ऑरेंज कलर की डाई होती है, इसका कलर मत भूलना, फिनोल के साथ ऑरेंज कलर की डाई बनती है, ठीक है। अब बेसिकली देखो इस रिएक्शन में देखो टेम्परेचर तो आपको पता ही है, लो टेम्परेचर होगा। इस रिएक्शन की खास बात यह है कि जब आप फिनोल के साथ कपलिंग कराओगे तो मीडियम आपका बेसिक होना चाहिए और पीएच आपकी होनी चाहिए 9 से 10। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना। फिनोल के साथ कपलिंग रिएक्शन में पीएच और मीडियम को याद रखना, ठीक है, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्यों? क्योंकि ये जो फिनोल है उसका डिप्रोटोनेशन हो जाता है, जिसकी वजह से ये जो diazonium ग्रुप है ये बहुत इजीली जो फोर्थ पोजीशन होती है वहां पर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन परफॉर्म कर सकता है। तो ये पीएच का रोल है, है ना। तो पीएच और मीडियम ध्यान रखना। अब एनिलिन के साथ कपलिंग रिएक्शन करा देते हैं आपको। देखो अभी अभी तो मैंने ट्रिक बताई थी, है ना, इस तरह से कंपाउंड को लिख दो जिसमें NH2 ग्रुप इधर हो, बीडीएस लिख दो, HCl यहाँ से बाहर निकाल दो, एज इट इज जोड़ के लिख दो, ये बन गया पैरा एमिनो एजोबेंजीन। जो येलो कलर की डाई है, सुन लो, वो ऑरेंज कलर की थी फिनोल वाली, और एनिलिन के साथ बनती है येलो कलर की डाई, ठीक है। अब फिनोल में बेसिक मीडियम था और एनिलीन में एसिडिक मीडियम है। सुन लो, पीएच होती है तीन से चार, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो टेम्परेचर तो दोनों में लो है, लेकिन पीएच का चक्कर है, इसलिए पीएच का ध्यान रखना किसमें कौन सा मीडियम यूज करते हैं। देखो एनिलीन बेसिक है ना, तो इसका मीडियम एसिडिक होता है, फिनोल आपका था वो एसिडिक होता है फिनोल, है ना, तो वहां पर हम लोग बेसिक मीडियम यूज ले रहे थे, ठीक है, है ना, वहां पर फिनोल का डिप्रोटोनेशन कर रहे थे। यहाँ पर एसिडिक मीडियम क्यों यूज ले रहे हैं, क्योंकि जो एच प्लस होगा एसिड का, वो ये जो लोन पेयर है, है ना, यहाँ पर अटैच हो जाएगा, जिससे की वजह से ये जो इलेक्ट्रोफाइल है कौन आपका बीडीएस, ये नाइट्रोजन वाले लोन पेयर की तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा, ये चुपचाप जहां इसको अटैक करना है फोर्थ पोजीशन पर वहां अटैक करेगा। बात समझ में आ गई। तो इस तरह से एनिलीन का प्रोटोनेशन करा देते हैं एन एच टू ग्रुप का एसिडिक मीडियम मेंटेन करके, तो ये एसिडिक मीडियम का रोल है, है ना, ये ध्यान रखना। पीएच तीन से चार एसिडिक मीडियम एनिलीन के केस में येलो कलर की डाई पी एमिनो एजोबेंजीन। ये एक्सटेंडेड कंजुगेशन किस तरह से होता है दिखाया हुआ है कि दो बेंजीन रिंग में कंजुगेशन एक्सटेंड हो गया एन टू जो डाइएजो ग्रुप है उसकी वजह से, तो यहाँ एन ये जो एन एच टू ग्रुप है इसके लोन पेयर से लेकर के लास्ट तक देखिए कंजुगेशन की चेन चल गई, है ना। तो इस तरह से एक्सटेंडेड कंजुगेशन होने की वजह से ये जो एजो कंपाउंड होते हैं वो विजिबल रेडिएशन को एब्जॉर्ब करते हैं और कलरफुल दिखाई देते हैं। टेक्निकल एजुकेशन दो हज़ार ग्यारह का यह क्वेश्चन है, aniline reacts with benzene diazonium chloride, ठीक है, इन एसिडिक मीडियम। भाई एनिलीन इससे रिएक्शन करेगी तो कपलिंग रिएक्शन होगी, कपलिंग रिएक्शन होगी, बनाएगी क्या, डाई एजो एमिनो बेंजीन बनाएगी। यस, ये आंसर यहाँ पर सही है, डाई एजो एमिनो बेंजीन, कोई दिक्कत नहीं है। फर्स्ट ग्रेड दो हज़ार पंद्रह में बहुत ही शानदार क्वेश्चन आया है, इन्होंने कहा है diazonium लवण की फिनोल और एरोमेटिक एमीन के साथ युग्मन अभिक्रिया, इसमें पढ़ लेते हैं भाई। The mechanism of coupling reaction of diazonium salt with phenol, यानी कि diazonium salt की फिनोल के साथ रिएक्शन कराएंगे तो कौन सी रिएक्शन होती है। अभी हमने देखा था इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है। ये जो आपका diazonium ग्रुप है benzene diazonium, ये इसका जो नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज होता है इसलिए ये एक इलेक्ट्रोफाइल होता है, और ये इलेक्ट्रोफिलिक अटैक करके इस हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करके यहाँ जुड़ जाता है, तो उससे कपलिंग रिएक्शन हो जाती है। तो ये ध्यान रखना आप, कपलिंग रिएक्शन इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का एग्जाम्पल है, आंसर आएगा इसमें दो, ठीक है। यही इन्होंने पूछा है कि कपलिंग रिएक्शन किसका एग्जाम्पल है। सेम क्वेश्चन केमिस्ट दो हज़ार इक्कीस में भी आया है कि कपलिंग रिएक्शन किसका एग्जाम्पल है, वो भाई इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है। इस क्वेश्चन को आप पढ़ लेना, है ना, आंसर इसमें है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। अब ये कपलिंग रिएक्शन से रिलेटेड कुछ जेई में क्वेश्चन आए हुए हैं। Benzene diazonium chloride on reaction with aniline in presence of dilute, इन्होंने पूछा है कि भाई बेंजीन बीडीएस की रिएक्शन एनिलीन से कराएंगे तो क्या प्रोडक्ट बनेगा। भाई क्या प्रोडक्ट बनना है, कपलिंग का प्रोडक्ट बनेगा पी एमिनो एजोबेंजीन। अब पी एमिनो एजोबेंजीन देखो कौन सा है भाई, है ना, ये आप यहाँ से एच सी एल निकाल दो और बाकी जोड़ के लिख दो, अभी तो मैंने बताया था आपको। तो ये हो गया कौन आपका सी वाला प्रोडक्ट बनेगा पी एम एनो एजोबेंजीन, यही आंसर है। ये क्वेश्चन देखो दो बार आ गया नीट में, नीट में दो बार आ गया। क्या है, aniline at is in a set of following reaction is yielded compound Y. Okay कोई बात नहीं, uh, ये रिएक्शन इन्होंने दी है, एनिलिन का डाइजोटाइजेशन कराया तो एक्स बना, अब एक्स तो आपको पता है diazonium salt, ठीक है, उसकी reaction N N dimethyl aniline से करवाई है। एन एन डाइमिथाइल एनिलिन का मतलब हो गया आपका एन एन डाइमिथाइल एनिलिन, तो ये हो गया एन एन डाइमिथाइल एनिलिन, ये हो गया। इसकी रिएक्शन benzene diazonium salt से, ठीक है, तो भाई कपलिंग रिएक्शन होगी, एनिलिन चाहे कुछ भी हो, कौन सी रिएक्शन होगी, कपलिंग रिएक्शन। ये देखो ये आपका एन टू और प्लस है ना, और आपकी सी एल माइनस। अब आप यहाँ से एक एच सी एल बाहर निकाल दो और इसको एज it is जोड़ के लिख दो, आपका प्रोडक्ट बन जाएगा। अभी तो मैंने आपको कपलिंग रिएक्शन में प्रोडक्ट बनाने की स्टाइल बताई थी, तो आपका प्रोडक्ट हो जाएगा ए। ये देखो ये बेंजीन रिंग, ये diazonium ग्रुप, ये जो आपका एन एन डाइमिथाइल एनिलिन है ये उसका पार्ट, ठीक है, ये आपका प्रोडक्ट होगा इसमें ए, है ना। सीधा सा पूछा है कि आपको कपलिंग रिएक्शन करानी है लेकिन एनिलिन की जगह लेनी है एन एन डाइमिथाइल एनिलिन, तो एन एन डाइमिथाइल ले लो। ये इस, इस एन पे देखो कुछ भी लगा दो, ये तो अभी आपने कपलिंग रिएक्शन देखी है ना, है ना, ये देखो यहाँ इस एन पे कुछ भी लगा दो, उससे क्या फर्क पड़ना है, दो मिथाइल ग्रुप लगाओ कि इथाइल लगाओ कि क्या लगाओ, उससे क्या फर्क पड़ना है, रिएक्शन तो यहाँ हो रही है। बात आपको समझ में आ गई। तो वो जो इन्होंने एन एन डाइमिथाइल लगाया है वो एज इट इज यहाँ पर बने रहेंगे, आंसर आपका वन आएगा, ए आएगा। अब ये काफी खतरनाक क्वेश्चन है, जेईई मेन से इन्होंने आया, इन्होंने बोला है कि कुछ diazonium salt हम आपको दे रहे हैं, है ना, पांच diazonium salt है, इनमें कपलिंग रिएक्शन के लिए रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा किसकी होगी, कपलिंग रिएक्शन के लिए रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा किसकी होगी। तो भाई कपलिंग रिएक्शन हम जानते हैं इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का एग्जांपल है, ठीक है। इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में ये जो पार्ट है benzene diazonium, ये आपका काम करता है इलेक्ट्रोफाइल का। ये जितना अच्छा इलेक्ट्रोफाइल होगा, है ना, उतना ही स्पीड से रिएक्शन होगी, रेट उतनी ही ज्यादा होगी, ठीक है, ये उतना ही ज्यादा रिएक्टिव होगा कपलिंग रिएक्शन के लिए। तो अब आ, हम देखेंगे कि अच्छा इलेक्ट्रोफाइल कहाँ है। देखो अच्छा इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल पे पॉजिटिव चार्ज आता है, इसका मतलब यदि पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की कमी। यदि जहां पर ज्यादा इलेक्ट्रॉन की कमी हुई, इसका मतलब वो इलेक्ट्रोफाइल आपका एक अच्छा इलेक्ट्रोफाइल है, ठीक है, और वो ज्यादा रिएक्टिव है कपलिंग रिएक्शन के लिए। बात समझ में आ गई आपको, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के लिए वो ज्यादा रिएक्टिव है। तो अब हमारे सामने ये चार, ये पांच, पांच benzene diazonium salt है, इसमें हम ये देखेंगे कि पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन की ज्यादा कमी कहाँ पर है, है ना। पॉजिटिव चार्ज तो सब जगह है, लेकिन कहाँ पर ज्यादा कमी है, कौन अच्छा इलेक्ट्रोफाइल है, वो हम वो देखने वाले हैं केवल। तो आ, आप देख सकते हैं इसमें ये आ, जो ओ एम ई है ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, ये भी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, लेकिन स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप नहीं है, वीक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, केवल माइनस आई इफेक्ट होता है इसका। ये एन ओ टू का माइनस आई और माइनस एम दोनों इफेक्ट होता है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, और पॉजिटिव चार्ज पर यदि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लग जाता है तो वो आप जो इलेक्ट्रॉन और खींचता है, इसका काम क्या है NO2 का, इलेक्ट्रॉन खींचना। ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करेगा तो पॉजिटिव चार्ज है वो बढ़ता चला जाएगा, यानी कि इलेक्ट्रॉन की और कमी हो जाएगी, इसका मतलब ये अच्छा इलेक्ट्रोफाइल हो जाएगा, इसकी रिएक्टिविटी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के लिए ज्यादा हो जाएगी। तो आपको यही याद रखना है, यदि benzene diazonium salt में यदि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप आप लगा देते हैं जैसे NO2, है ना, तो वो उस benzene diazonium salt की कपलिंग रिएक्शन के लिए रिएक्टिविटी बढ़ा देता है, ठीक है, क्योंकि वो उसे एक अच्छा इलेक्ट्रोफाइल बना देता है, वहां पर इलेक्ट्रॉन की और कमी क्रिएट कर देता है। तो अच्छा इलेक्ट्रोफाइल बन गया, अच्छा इलेक्ट्रोफाइल बन गया तो कपलिंग रिएक्शन में उसकी रेट ज्यादा हो गई, यानी कि वो ज्यादा रिएक्टिविटी हो गई। अब कपलिंग रिएक्शन में ही दो डाई हमने देख लिया, लेकिन एक इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है मिथाइल ऑरेंज, उसको भी हम लोग benzene diazonium salt से सिंथेसिस कर सकते हैं। ये उसका सिंथेसिस है, ठीक है, ये पीएच इंडिकेटर के रूप रूप में यूज होता है। कौन? आपका मिथाइल ऑरेंज। तो इसको बनाते कैसे हैं? सबसे पहले तो जो आपका सल्फेनिलिक एसिड है, है ना, ये उसका सोडियम सोल्ट लिया हमने और इसका डाइजोटाइजेशन कराया तो ये सल्फेनिलिक एसिड का benzene diazonium salt बन गया, ठीक है। अब इसकी रिएक्शन हमने एन एन डाईमिथाइल एनिलिन से करवाई तो कपलिंग रिएक्शन होगी, HCl का मॉलिक्यूल यहाँ से बाहर निकल जाएगा, बाकी आप एज इट इज जोड़ के लिख दें, ये जो बनेगा यही मिथाइल ऑरेंज है। अब आप समझ गए, ये जो एन एन डाईमिथाइल वाला क्वेश्चन हमने अभी किया है वो बेसिकली मिथाइल ऑरेंज की जो रिएक्शन है उससे इंस्पायर्ड है, उससे वो क्वेश्चन उठाया गया है। तो मिथाइल ऑरेंज का फॉर्मूला, मिथाइल ऑरेंज कैसे बनता है ये हमने देख लिया। ये एक बची हुई रिएक्शन है benzene diazonium salt की, जिसमें यदि आप benzene diazonium salt की रिएक्शन KCNO से कराएंगे, पोटेशियम साइनेट से कराएंगे तो बनेगा फिनाइल आइसोसाइनेट। सुन लेना, NCO बनेगा आइसोसाइनेट, है ना, ठीक है, CNO मत जोड़ देना, साइनेट मत कर देना, ये बनेगा फिनाइल आइसोसाइनेट। ये रिएक्शन गड़बड़ है, धोखा दे सकती है। एक नेम रिएक्शन बची हुई है, वो है बार्ट रिएक्शन। बार्ट रिएक्शन किसको बोलते हैं? जब benzene diazonium salt की रिएक्शन सोडियम आर्सेनाइट से कराते हैं, ठीक है, और सेकंड स्टेप में HCl से रिएक्शन कराते हैं तो फिनाइल आर्सोनिक एसिड बनता है, जिसका फॉर्मूला है आपके सामने फिनाइल आर्सोनिक एसिड, ठीक है, जिसमें बेंजीन रिंग से कौन सा ग्रुप जुड़ा हुआ है, ASO3 और H2, ये ग्रुप जुड़ा हुआ है, इसको बोलते हैं बार्ट रिएक्शन, ठीक है। तो इस तरह से benzene diazonium salt की जितनी भी रिएक्शन थी, है ना, वो सारी हमने देख लिया है, जितने भी PYQs थे वो भी हमने देख लिए हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगा। Thank you, thank you very much.